रूस यूक्रेन के बीच हो रहे युद्ध ने खतरनाक मोन ले लिया है। रूस के राष्ट्रपती व्लादिमीर पुतिन ने रूसी परमानू बलो को हाई अलट पर रहने का आदेश दिया है। अब इस अलट के बाद दुनिया भर में हरकम्प मच गया है। पश्चिमी देशों ने इसे तीसरे विश्वयुद से पहले की आहट बताया है। रूसी मीडिया ने दावा किया है कि इस लड़ाई में यूक्रेन की तरफ से रासायनिक हथियार का इस्तेमाल किया जा रहा है। दोनों देशों में जंग के बीच यूक्रेन के चेर्नोबिल शहर की एक बार फिर चर्चा शुरू हो गई है। यूक्रेन के राष्ट्रपती वुलोदेमिर जेलेंसकी ने बताया था कि चेर्नोबिल पर रूसी सेनाने कबजा कर लिया है। मीडिया रिपोर्ट्स में बताया गया है कि युद्ध के दौरान हुई गोली बारी में नुक्लियर वेस्ट स्टोरेज फैसिलिटी को नुक्सान पहुचा है। आईए जानते हैं कि आखिर चेर्नोबिल परमानू हाथसे का इतिहास क्या है। दुनिया ने जापान के हिरोशिमा और नागासा की शहरों पर परमानू हत्यारों का दंच देखा है। लेकिन परमानू प्लाटों में हुई घटनाओं के चलते भी लाखों की संख्या में लोग प्रभावित हुए है। 26 अप्रेल 1986 को युक्रेन के चर्नोबिल में स्थित न्यूकलिय पावर प्लांट में हुई घटना के चलते करीब 1.25 लाख लोग मारे गए। इस हाथ से का प्रभाव इतना अधिक हुआ कि अभी तक चर्नोबिल में दोबारा बसने की किसी ने हिम्मत तक नहीं दिखाई है। यहां रहने वाले जीब जन्तू पूरी तरह से खत्म हो चुके हैं। पावर प्लांट में होने वाले एक नियमित परीक्षन को गलत तरीके से किया गया। इसके बाद प्लांट में हुए दो बढ़े विसफोटों ने रियक्ट की एक हजार टन की छट को ओगा दिया। इससे हिरोशिमा पर गिराए गए परमानू बम की तुलना में 400 गुना ज्यादा रेडियेशन निकला। प्लांट में हुए विसफोट में दो कर्मचारियों की मौत हुई। वही आने वाले महीनों में रेडियेशन के चलते 28 और लोगों की मौत हो गई। दूसरी और, रेडियेशन की चपेट में आने की वजह से हजारों की संख्या में लोगों को कैंसर हो गया, जो उनकी मौत की वजह बना। शेर्नोबिल की घटना ने लोगों के बीच नुकलिर प्लांट के खत्रे को उज्जागर किया। साथ ही सोवियत संख्य की सरकार की विफलता को भी उज्जागर किया। युक्रेन की राजधानी कीव से करीब 80 मील उत्तर में चेर्नोबिल स्थित है। प्लांट में काम करने वाले मजदूरों और उनके परिवारों के रहने के लिए नुकलियर प्लांट से कुछ मील की दूरी पर एक छोटे से शेहर प्रिपट को बसाया गया था। चेर्नोबिल पावर प्लांट के निर्मान की शुरुआत 1977 में हुई थी। इस दौरान यूक्रेन सोवियत संग का हिस्सा था। 1983 तक चार नुकलियर रियक्ट का काम पूरा हो चुका था। आने वाले सालों में दो और रियक्ट को तयार करने की योजना बनाई गई थी। 38 साल पहले 26 अप्रेल 1986 को ततकालीन सोवियत संग के चेर्नोबिल के नुकलियर पावर प्लांट में भयानक विस्फोर्ट हुआ था। ये धमाका इतना विनाशकारी था कि कुछ ही घंटे में यहां काम करने वाले 32 कर्मचारियों की मौत हो गई थी जबकि नुकलियर रेडियेशन से सेकडो कर्मचारी बुरी तरह जल गए थे। सोवियत संग द्वारा इस हाथसे को दुनिया से छिपाने की कोशिश गई। लेकिन स्वीडन सरकार की एक रिपोर्ट के बाद ततकालीन सोवियत संग ने इस हाथसे को माना था। सोवियत संग के बटवारे के बाद चेर्नोबिल यूक्रेन में आ गया। चेर्नोबिल नुकलिय प्लांट प्रिप्यत शहर से 3 किलोमीटर की दूरी पर स्थित था। 1970 में प्रिप्यत शहर को बसाया गया था। इस न्यूक्लिय प्लांट से 15 किलोमीटर की दूरी पर चेर्नोबिल शहर था. इस कस्बे में 12,000 लोग रहते थे. इसके अलावा बाकी इलाके में खेती की जाती थी. चेर्नोबिल न्यूक्लिय पावर प्लांट में 4 रियक्टर थे. चेर्नोबिल न्यूक्लिय प्लांट में खराबी आने की वजह से हाथसा हुआ था इस भीशन हाथसे में सयंत्र की छट उर गई थी और रेडियेशन काफी दूर तक फैल गया था दरसल 26 अप्रेल को न्यूक्लिय पावर प्लांट में एक जाच की जानी थी इस जाच के दौरान ही प्लांट में भीशन विस्फोर्ट हुआ था वैग्याने के एक इलेक्ट्रिकल सिस्टम की जाच कर यह पता लगाना चाहते थे कि बिजली सप्लाइ बंध होने के बाद रियेक्टर के उपकरन काम करते हैं या नहीं 26 अप्रेल के तड़के एक बच के 23 मिनट प्लांट की बिजली गुल हो गई इसके बाद दिन में इस बाद की जाच के लिए एक नियमित अभ्यास किया गया कि क्या बिजली गुल होने से प्लांट के अपातकालीन वाटर कूलन सिस्टम काम करेगा या नहीं लेकिन कुछ सेकंड के भीतर ही रेक्टर नमब चार में आनियंत्रित भाप के रूप में दबाव बनने लगा भाप के इस दबाव के चलते रेक्टर की चछत उड़ गई इससे रेडियेशन और रेडियेक्टिव मलबे का गुबार बाहर निकलने लगा दो से तीन सेकंड बाद ही एक दूसरा धमाका हुआ और अतिरिक्ती इंधन बहने लगा रियक्टर नमबर तीन की छट पर आग लग गई और अब प्लांट में खत्रा मनराने लगा ऐसी दुरघटना के समय आटोमेटिक सेफटी सिस्टम को काम करना होता था लेकिन परीक्षन की वजह से इसे बंद कर दिया गया था घटना के तुरंद बाद ही दमकलकर्मी प्लांट में पहुँचे और विसफोर्ट के बाद लगी आग को बुझाने लगे इस दौरान उन्होंने रेडियेशन से बचने वाले उपकरण भी नहीं पहने हुए थे इस कारण रेडियेशन के चलते प्लांट में मरने वाले 28 लोगों में कई दमकलकर्मी भी शामिल थे चश्मदीदों ने बताया कि जो दमकलकर्मी आग बुझा रहे थे उनका कहना था कि रेडियेशन उन्हें मेटल के स्वाद जैसा लग रहा था साथ ही उन्हें चेहरे पर पिन और सुय या चुपती हुई महसूस हो रही थी सुबह पाच बजे तक रियेक्टर नमबर 3 को बंद कर दिया गया 24 घंटे बाद रियेक्टर नमबर 1 और 2 भी बंद कर दिया गया 26 अप्रेल की दोपहर को सोवियत सरकार ने आग बुझाने के लिए सैनिकों को तैनात किया कुछ सैनिकों को हेलिकॉप्टरों से रियेक्टर की छट पर ही उतार दिया गया साथ ही रियेक्टर को ठंडा करने के लिए उपर से पानी छिलका गया करीब दो सप्ताह बाद आग को पूरी तरह से बुझाया गया युक्रेन की सरकार ने 1995 में बताया कि चेर्नोबिल रेडियेशन की वजह से करीब 125 लोगों की मौत हुई सईयुक्त राष्ट चेर्नोबिल फोरम की 2005 की एक रिपोर्ट में अनुमान लगाया गया कि दुर घटना के बाद के महीनों में 50 से कम लोग मारे गये थे वही 9000 लोग चेर्नोबिल के रेडियेशन की संपर्क में आने से हुए कैंसर की वजह से मारे गये चेर्नोबिल आपदास से हुए स्वास्थे प्रभावस्पष्ट बना हुआ है दूसरी और प्रिपर्ट में रहने वाले करीग 50,000 लोगों को वहां से बाहर निकाला गया लोग अपने घरों और सामानों को छोड़कर वहां से जान बचाकर भाग गये